नमस्कार मित्रों, मैंने केसर अम्बा लगाया है। केसर आम आम केसर बहुत मीठा होता है, स्वादिष्ट होता है और अगर ये आप प्रॉपर नियोजन से करो तो ये आम बहुत ही शानदार होता है। एक्सपोर्ट क्वालिटी का आप तैयार कर सकते हो। और एक्सपोर्ट क्वालिटी का आम जैसे ये है, ये मैंने ये नर्सरी से ख़रीदे हुए जो है, ये सारे मेरे पौधे हैं। देख रहे हैं आप, ये छः फीट आठ फीट हाइट के ऊपर है, दस फीट हाइट के लगभग है। ये पौधों की हाइट देख रहे हैं आप, ये देखिए मेरे हाथ के भी ऊँचे हैं। ये सारे अच्छे पौधे हैं, अच्छी वैरायटी के हैं। ये तकरीबन तीन साल के पौधे हैं। ये और ग्राफ्टेड है, ये सारा ग्राफ्ट होता है। देखिए आपको बताऊं, ये बूंदा जो होता है ना, इसको बूंदा कहते हैं, मजबूत स्टंप। ये देखिए ग्राफ्ट है, ये कितना मजबूत है। ये देखिए इसकी मजबूती देखिए, ये इतना मजबूत चीज़ अगर लगा दी तो इससे रिटर्न्स कितने अच्छे आएंगे, बहुत आएंगे। इस बारे में मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि आम लगाएं और आम लगाते समय सिस्टम का ध्यान रखें। आपको क्या लगाना है, उसका कितना एकड़ में कितने आम लगाना है, कैसे लगाना है और आम लगाने का आपको क्या फल होगा और कितना फल आएगा, कब आएगा, कैसे आएगा, उसमें कितना खाद पानी डालना है, उसमें कितना स्प्रे करना है और उससे क्या रिटर्न आएगा। सारी जानकारी दूंगा मैं आपको, और नहीं दूंगा तो आप तो कमेंट में पूछ ही लेंगे। और आपका हक है पूछना, क्योंकि आप जानकारी चाहते हो और मैं जानकारी देना चाहता हूँ। जितनी समझ होगी, जितनी जानकारी होगी, सारी शेयर करूँगा। मैंने आपसे कहा, मैं मैं छोटा सा किसान हूँ, बट परिवार का सारे लोगों की ज़मीन मिला करके यहाँ पे काफ़ी कुछ हमने डेवलपमेंट किया है। मैंने लगाई है, जैसे आपसे कहा, मैंने नींबू का लगाया है, कागदी नींबू बारहमासी, उसका plantation है। साथ साथ में मैंने इंटरक्रॉप करके बैंगन लगाया है बारह एकड़, आठ एकड़ मैंने पंपकिन, जिसे इंग्लिश में कहते हैं, हिंदी में कहते हैं हम लोग काशी फल, गंगा फल, चक्री, जो ढाई तीन किलो साढ़े तीन किलो का आते हैं, उसको लगाया है। मैंने अलग अलग मिर्ची लगाई है, मैंने आम लगाया है। जो आम एक एकड़ में मैंने डिस्टेंस लिया है तीन फुट बाय बारह फीट, मतलब तीन, एक आम से दूसरे आम की दूरी होगी तीन फीट और एक लाइन से दूसरी लाइन की दूरी होगी बारह फीट। ये भी लगाया है मैंने। बाम्बू लगाए मेरे एकड़ फैमिली में, हमने हमने सारे लोगों ने मिलकर के बहुत अच्छी मेहनत की, नियोजन किया, प्लानिंग किया, स्टडी किया और हर प्लांट को लगाया दोस्तों। और ये लगाने का नियोजन अलग था। ये सब हुआ कोरोना की वजह से। कोरोना जब से स्टार्ट हुआ मार्च के अंदर में, हम लोग घर बैठे थे, कुछ मैंने पढ़ाई की, कुछ मैंने हमने आपस में बहुत चर्चा की, परिवार एक साथ हो गया, एकजुट हो गया। कोरोना को धन्यवाद सभी का हुआ है मेरे दोस्तों। लेकिन साथ में भगवान ने हमें यही कहा कि भगवान की एक बुद्धि आई, सुबुद्धि आई कि आप लोग नेचर से जुड़ो। खेती तो हमारे पास थी, खेती के साथ जुड़ते जुड़ते हमने कहा कि चलो और कुछ इन्वेस्टमेंट करते हैं और कुछ ध्यान देते हैं। मुंबई पूना घूमते रहते हैं, धंधा करते हैं, व्यवसाय करते हैं। दूसरे व्यवसाय तो है, व्यवसायों के साथ साथ में किसान बन करके अगर अपने पास खेती है, अपन किसान पीढ़ी जात किसान है, तो अपन इसका क्यों नहीं फ़ायदा करते हैं? तो हमने ये यहाँ पे फ़ायदे के हिसाब से या इन्वेस्टमेंट के हिसाब से या शौक के हिसाब से आप देख रहे हैं, ये सारे केसर के झाड़ देख रहे हैं, इतने प्यारे हैं। केसर की विशेषता होती है, इसके अगर आप पत्तियों को देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि इसके पत्तियों का जो शेप होता है ना, देखिए ज़रा कैमरा यहाँ लाइएगा, इसके पत्तियों का शेप देखिए आप, ये जो शेप होता है ना, एकदम नोकीला होता है, एकदम पॉइंटेड होता है, लाइनदार होता है। इसको आप देखेंगे तो इसे ही समझ जाएंगे कि केसर का झाड़ है। भगवान ने हमारे यहाँ बहुत अच्छा रखा था, अभी बीच में पाँच सात दिन बहुत अच्छी बरसात हुई और बरसात का फ़ायदा हुआ। आज ही एकदम खुला मौसम लग रहा है मुझे तो, अभी आज दोपहर की समय है, लेकिन मज़ा आता है। खेती करें, आनंद आएगा। जय हिंद।